सभी आंगनबाड़ी बहनों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आंगनवाड़ी ऑफिशियल ऐप जो है, जिस पे हम लोग आंगनबाड़ी के लाभार्थियों का Otp verification करते हैं। और जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि पिछले दो महीनों से, यानी फरवरी और मार्च दो महीनों से आंगनवाड़ी Otp सत्यापन नहीं किया जा रहा है। तो इसी के संबंध में एक खबर निकल के आ रही है, एक अपडेट निकल के आ रही है कि आंगनवाड़ी ऑफिशियल ऐप पर अप्रैल महीने का नाम शो कर रहा है। तो चलिए जानते हैं कि क्या फिर से आंगनवाड़ी टोकन सत्यापन किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो आप सभी को एंड तक जरूर देख लेना है और आज की ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो भी आप लोग कर लीजिएगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं आपको कैसे चेक करना है। जैसे कि यहाँ पे आंगनवाड़ी का जो ऑफिशियल ऐप है इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन जैसे ही करेंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि जो लाभार्थियों का Otp सत्यापन किया जाता है वो यहाँ पे तीसरे नंबर ऑप्शन वाले में आते हैं। तो इसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपका सेक्टर नेम, प्रोजेक्ट का नेम, आंगनवाड़ी केंद्र का नाम, सभी डिटेल्स यहाँ पे मौजूद रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले सिंक्रोनाइज़ करना होता है। तो यहाँ पे हम सिंक्रोनाइज़ कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, मंथ लिस्ट लोडेड, यानी कि जो इस महीने का लिस्ट है वो लोड हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे नया बेनिफिशियरी सूची लोड करे पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वित्तीय महीना सेलेक्ट करना है। इस पे आप जैसे ही टच करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे अप्रैल का मंथ यहाँ पे शो कर रहा है, जबकि फरवरी और मार्च का मंथ यहाँ पे नहीं शो कर रहा था। तो आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे गेट रिकॉर्ड वाले पे क्लिक कर देना है। तो देखिए इसमें दिखा रहा है इस आंगनबाड़ी में कोई डेटा नहीं है। तो अभी मानिए कि यहाँ पे जो लाभार्थियों का डेटा है वो अपलोड नहीं कराया गया है। और यहाँ पे भी थोड़ा सा आप लोग ध्यान देते चलिएगा कि जो ये वित्तीय वर्ष है वो 2021 और 22 दिखा रहा है, जबकि ये वित्तीय वर्ष समाप्त हो चुका है। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि इस ऑफिशियल ऐप में अप्रैल महीने का नाम शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे भी क्लिक करेंगे Otp सत्यापन वाले पे, तो यहाँ उसके बाद वित्तीय महीना सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे भी अप्रैल महीने का नाम दिखा रहा है। तो अभी ये कहा नहीं जा सकता है कि जो अप्रैल महीने का पोषाहार है वो Otp के माध्यम से ही वितरण किया जाएगा। लेकिन देखिए अगर Otp के माध्यम से किया जाएगा तो उसके लिए icds विभाग की तरफ से भी एक लेटर जारी होगा, जिसमें कि आपको सूचना मिल जाएगी कि किस प्रकार से पोषाहार वितरण होगा, Otp के माध्यम से होगा या फिर जिस प्रकार से दो महीनों से वितरण हो रहा है वैसे ही होगा। और देखिए अभी तक जो पोषाहार की बात है तो पोषाहार अभी आ, किसी भी आंगनबाड़ी बहनों के खाते में नहीं गया है, क्योंकि अभी उसमें दस दिन का समय है। और जिनको भी फोर्टिफाइड चावल यहाँ पे उपलब्ध कराया जाएगा उनको थोड़ी राशि कम आएगी। जिस प्रकार से पहले राशि मिल रही थी उसी प्रकार से राशि मिलेगी, लेकिन जिनको फोर्टिफाइड युक्त चावल मिलता है उनको पोषाहार की राशि कम मिलेगी।
उम्मीद करता हूं कि आप सभी को आज की इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर इस संबंध में कोई नई जानकारी मिलती है तो हम आपके साथ शेयर जरूर करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।